दोस्तो तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Future Simple Indefinite Tense के बारे में आईए Future Simple Indefinite के रूल्स को जान लेते हैं तो इसका पहला रूल है Future Simple Indefinite Tense की पैचान यह है कि वहें वाक्य हिंदी में गा, गे, गी से समाप्त होते हैं यानि जिसके अंतमिन गा, गे, गी आ जाए समझ लेना वहें Future Simple Tense है Second Rule है अनुवाद के लिए First Form अनुवाद के लिए First Person अर्थाट I and We सब्जेक्ट के साथ Shall तथा से सभी Persons के सब्जेक्ट के साथ Will का प्रियोग किया जाता है अनुवाद के लिए First Person अर्थाट I, We, सब्जेक्ट के साथ Shall तथा से सभी Persons के सब्जेक्ट के साथ Will का प्रियोग किया जाता है Third Rule है Shall तथा Will के पश्चाट Shall तथा Will के पश्चाट First Form of Verb का प्रियोग होता है Fourth Rule है Will तथा Shall के Modal Axillary Will तथा Shall के Modal Axillary के रूप में अधिक प्रियोगों के लिए पुस्तक में अन्यतर देखे एक बार दुबारा पढ़ते हैं Will तथा Shall के Modal Axillary के रूप में अधिक प्रियोगों के लिए पुस्तक के अन्यतर देखे यानि और सब्दों को देखे आईए अब हम इनके examples को जानते हैं तो इसका पहला example है मैं आज यहीं ठहरूँगा तो इसे हम English में बोलेंगे I shall stay here today I shall stay here today यानि मैं आज यहीं ठहरूँगा Second example है हम गाना गाएंगे तो इसे हम English में बोलेंगे We shall sing We shall sing यानि हम गाना गाएंगे Third example है आप मुझसे मिलने जल्दी आओगे तो इसे हम English में बोलेंगे You will come to see me soon You will come to see me soon यानि आप मुझसे मिलने जल्दी आओगे Fourth example है वह होटल में ठहरेगा तो इसे हम English में बोलेंगे He will stay in a hotel He will stay in a hotel यानि वह होटल में ठहरेगा Fifth example है वह बच्चों की देखवाल करेगी तो इसे हम English में बोलेंगे She will look after the child She will look after the child यानि वह बच्चे की देखवाल करेगी Sixth example है वह नदी में ठहरेंगे तो इसे हम English में बोलेंगे They will swim in the river They will swim in the river यानि वह नदी में ठहरेंगे Seventh example है Seventh example है ये नदी में ठहरेंगे They will swim in the river यानि वह नदी में ठहरेंगे Seventh example है Christian को डंड मिलेगा Christian को डंड मिलेगा इसे हम English में बोलेंगे Christian will get punishment Christian will get punishment यानि Christian को डंड मिलेगा आठवा example है भारत उन्यती करेगा तो इसे हम English में बोलेंगे India will progress यानि भारत उन्यती करेगा Ninth example है हम आगे बढ़ेंगे तो इसे हम English में बोलेंगे We shall advance We shall advance यानि हम आगे बढ़ेंगे Tenth example है वे यूद जीतेंगे तो इसे हम English में बोलेंगे They will win the battle यानि वे यूद जीतेंगे आईए अब हम फ्यूचर Indefinite Tense के Negative sentence को जानते है तो इसका पहला रूल है फ्यूचर सिंपल Indefinite Tense के वाक्यों को Negative बनाने के लिए Sell will के पस्चात Note का प्रियोग करे तथा तत पस्चात Verb की First Form का प्रियोग करे आईए अब Negative sentence को Example के माध्यम से समझते हैं पहला इक्जामपल है मैं बाद विवाद मैं बाद विवाद पर्तियोगिता में भाग नहीं लूँगा तो इसे हम इंग्लिस में बोलेंगे I shall not take part in the debate competition I shall not take part in the debate competition यानि मैं वाद विवाद पर्तियोगिता में भाग नहीं लूँगा Second example है हम मेले में नहीं जाएंगे तो इसे हम इंग्लिस में बोलेंगे We shall not go to fare We shall not go to fare यानि हम मेले में नहीं जाएंगे Third example है तुम किराया नहीं दोगे तो इसे हम इंग्लिस में बोलेंगे You will not pay the fare You will not pay the fare यानि तुम किराया नहीं दोगे Fourth example है वहें एक नया सूट नहीं खरीदेगा वहें एक नया सूट नहीं खरीदेगा तो इसे हम इंग्लिस में बोलेंगे He will not purchase a new suit of clothes He will not purchase a new suit of clothes यानि वह एक नया सूट नहीं खरीदेगा फिफ्थ एक्जाम्पल है वह सीडिया चड़कर उपर नहीं जाएगी वह सीडिया चड़कर उपर नहीं जाएगी तो इसे हम इंग्रिश में बोलेंगे She will not go upstairs यानि वह सीडिया चड़कर उपर नहीं जाएगी 6th example है भारतिये लोग ब्रश्टाचार सहन नहीं करेंगे तो इसे हम English में बोलेंगे Indians will not bear with corruption यानि भारतिये लोग ब्रश्टाचार सहन नहीं करेंगे 7th example है चंदर्मा पर हमें oxygen नहीं मिलेगी तो इसे हम English में बोलेंगे We shall not get oxygen on the moon यानि चंदर्मा पर हमें oxygen नहीं मिलेगी 8th example है भारत यूद के लिए परमानू बम नहीं बनाएगा तो इसे हम English में बोलेंगे India will not produce a nuclear bomb for war यानि भारतिये यूद के लिए परमानू बम नहीं बनाएगा 9th example है पुलिस अपरादियों की रक्षा नहीं करेगी तो इसे हम English में बोलेंगे यानि पुलिस अपरादियों की रक्षा नहीं करेगी 10th example है नियाएधिश अब समविधान की रक्षा नहीं करेंगे तो इसे हम English में बोलेंगे यानि नियाएधिश अब समविधान की रक्षा करेंगे आईए अब हम future simple indefinite tense के interrogative sentence के रूल्स को जानते हैं पहला रूल है future simple indefinite tense में interrogative sentence बनाने के लिए will, cell का प्रियोग subject से पहले किया जाता है second rule है यदि interrogative sentence negative हो तथा subject के बाद note का प्रियोग भी हो दुबारा पढ़ते हैं यदि interrogative sentence negative हो तो subject के बाद note का प्रियोग भी करें third rule है interrogative sentence के अंत में person वाचक्चिन यानि question mark का प्रियोग अवश्य करें आईए अब हम इने example के माद्यम से समझते हैं पहला example है क्या मैं तुम्हारे साथ जाऊंगा तो इसे हम English में बोलेंगे shall I accompany you यानि क्या मैं तुम्हारे साथ जाऊंगा second example है क्या हम नदी पार कर लेंगे तो इसे हम English में बोलेंगे shall we cross the river यानि क्या हम नदी पार कर लेंगे third example है क्या तुम हमारा साथ दोगे तो इसे हम English में बोलेंगे will you help us यानि क्या तुम हमारा साथ दोगे fourth rule है क्या वह समूंदरी जहाद से जाएगा तो इसे हम English में बोलेंगे will he go to ship यानि क्या वह समूंदरी जहाद से जाएगा Fifth rule है, क्या वहे fashion को देखने जाएगी तो इसे हम English में बोलेंगे Will she go to see the fashion show? यानि क्या वहे fashion show देखने जाएगी Sixth example है, क्या वह तुमारे विरुद शिकायत करेंगे तो इसे हम English में बोलेंगे Will they complain again as to you? Will they complain again as to you? यानि क्या वे तुम्हारे वियुद शिकायत करेंगे सेवन्थ एक्जामपल है क्या मैं बदला नहीं लूँगा तो इसे हम इंगलिश में बोलेंगे Sell I not take revenge Sell I not take revenge यानि क्या मैं बदला नहीं लूँगा आठवा एक्जामपल है क्या हम सरकार के आदेश नहीं मानेंगे क्या हम सरकार के आदेश नहीं मानेंगे तो इसे हम इंगलिश में बोलेंगे Sell I not obey the government orders Sell I not obey the government orders यानि क्या हम सरकार के आदेश नहीं मानेंगे नाइफ एक्जामपल है क्या आप कोफी नहीं पियोगे क्या आप कोफी नहीं पिएंगे तो इसे हम English में बोलेंगे Will you not take कोफी Will you not take कोफी यानि क्या आप कोफी नहीं पिएंगे Tenth example है क्या वह कुस्तियां देखने नहीं जाएगा क्या वह कुस्तियां देखने नहीं जाएगा तो इसे हम English में बोलेंगे Will he not go to watch wrestling Will he not go to watch wrestling यानि क्या वह कुस्तियां देखने नहीं जाएगा